अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे चिकन के साथ एक बहुत ही डिलीशियस सी ग्रेवी, नटी क्रीमी सा फ्लेवर है इसका चिकन पटियाला का। चलिए फिर रेसिपी की तरफ चलते हैं। चिकन पटियाला बनाने के लिए वन के जी चिकन हमने लिया है। इसे धोकर एक बड़े से बाउल में कुछ मसालों के साथ मैरिनेट करेंगे। तो सबसे पहले इसके अंदर जाएगा वन टेबलस्पून अदरक और लहसुन का पेस्ट, आधे लेमन का जूस जाएगा। अगर तो आपके पास छोटा है तो पूरे एक नींबू का इस्तेमाल कीजिए। आधा टीस्पून हल्दी पाउडर जाएगा, आधा टीस्पून इसके अंदर जाएगा ज़ीरा पाउडर का, और आधा टीस्पून इसके अंदर लाल मिर्च का पाउडर है, आधा टीस्पून ही इसके अंदर जाएगा नमक। बस इतने से मसालों के साथ हमें चिकन को मैरिनेट करना है। आधा घंटा रख लीजिए या फिर पंद्रह मिनट भी काफ़ी है। तो ढककर इसे रख लेंगे। तब तक हम क्या करेंगे, यहाँ पर कुछ मसाले हमने लिए हैं, इसे पीस लेंगे। दस से पंद्रह आपको लेना है यहाँ पर काजू, जिसे गर्म पानी में, थोड़े से गर्म पानी में भिगो कर रख लेना है और इसका एक पेस्ट बना लेना है। अब ये है छः से सात लहसुन के जवे, दो इंच का अदरक का पीस, इसे हमें चॉप कर लेना है। अदरक और लहसुन को आपने चॉप करना है। एक मीडियम साइज़ का प्याज है, इसे भी चॉप कर लीजिए, और ये दो टमाटर है, इसे भी हमने चॉप कर लेना है। तो देखिए प्याज, अदरक, लहसुन, टमाटर, काजू सब कुछ पिस चुका है। अब ये है आधा कप मेथी के पत्ते, यानी जो मेथी की सब्ज़ी होती है ना, उसे आपने आधा कप ले लेना है। अब यहाँ पर लेना है ऑयल, ये हमने चार टेबलस्पून ऑयल लिया है। एक इंच का दालचीनी का पीस है, तीन जाएगी इसके अंदर हरी इलायची, तीन जाएगी इसके अंदर लौंग, आधा टीस्पून इसके अंदर ज़ीरा ऐड करना है। मसालों की खुशबू आ जाए ऑयल में तो वन टेबलस्पून भरकर आपने चॉप करा हुआ अदरक और लहसुन ऐड करना है। अच्छी सी इसमें से भी खुशबू आ जाए तब आपने इसके अंदर प्याज ऐड करना है। तो यहाँ पर आपने एक बड़े साइज़ के प्याज को चॉप करके रख लिया था, वही आपने ऐड करना है। अब इसे क्या करना है, आपने थोड़ा सा कलर चेंज होने तक पकाना है। इसमें से अच्छी सी खुशबू आ जाए और लगे कि आपको इसका कलर थोड़ा सा चेंज हो गया है, तब इसके अंदर कुछ सूखे मसाले ऐड करने हैं। आधा टीस्पून इसके अंदर हल्दी पाउडर, आधा टीस्पून इसके अंदर लाल मिर्च पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर है, और वन टीस्पून भर कर आपने डालना है इसके अंदर धनिया पाउडर का। अच्छे से मसाले थोड़े से पक जाए तब आपने इसके अंदर टमाटर ऐड करना है। अब टमाटर को इतना भूनना है कि इसके ऊपर जो है ना वो आपको ऑयल नज़र आ जाए। देखिए टमाटर अच्छे से एक दो मिनट में ना भुन जाएगा और इसका पानी भी खुश्क हो जाएगा। तब आपने इसके अंदर मैरिनेटेड चिकन ऐड कर देना है।
अब अच्छे तरीके से हमें चिकन को मसालों के साथ भूनना है ताकि इसका कलर चेंज हो जाए। एक से दो मिनट में देखिए मसालों के साथ अच्छे से चिकन भुन जाए, तब आपने थोड़ा सा बस पानी ऐड करना है। अभी आप क्या करोगे, ढक के रखोगे ना तो चिकन ने अपना पानी छोड़ देना है। तो एक से दो मिनट के लिए ढक दीजिए और देखिए चिकन का खुद का पानी इतना सारा निकल आया है कि आपको बहुत ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं है। ढक कर इसे स्लो फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए पकाइए। अब लेना है एक दूसरा पैन, उसके अंदर डालना है दो टेबलस्पून ऑयल, अदरक और लहसुन जिसे हमने चॉप करके रखा है। वन टीस्पून इसके अंदर जाएगा ज़ीरे का। अच्छे से फ्राई कर लीजिए। एक प्याज को आपने टुकड़ों में कट करके ऐड कर देना है। वैसे ही आपने शिमला मिर्च भी एक लेनी है, वो भी इसके अंदर हम डाल देंगे। अब ये है आधा कप मेथी की सब्ज़ी, ये भी चली गई। थोड़े से सूखे मसाले इसके अंदर जाएंगे। आपने देखा चिकन को मैरिनेट किया, फिर हमने सूखे मसाले ग्रेवी में अब आपने इसके अंदर ऐड करना है। तो दो पिंच हल्दी पाउडर, दो पिंच जितना आपने सूखा धनिया ऐड करना है, दो पिंच जितना आपने ज़ीरा पाउडर, दो पिंच जितना काली मिर्च का पाउडर और दो पिंच जितना ही आपने ऐड करना है नमक का। मसालों के साथ अच्छे तरीके से मिक्स कर दीजिए। ये शिमला मिर्च और प्याज ना बहुत ज़्यादा आपको नहीं पकाना है। देखिए यहाँ पर ना हमारी चिकन भी गल चुकी है, तो ये शिमला मिर्च को, प्याज को, मसालों को इसके अंदर ऐड कर दीजिए, मिक्स कीजिए। अब आपको डालना है इसके अंदर काजू का पेस्ट। काजू के पेस्ट के साथ आपने वन टीस्पून कसूरी मेथी और वन टीस्पून इसके अंदर गरम मसाला पाउडर और वन टीस्पून इसके अंदर जाएगा शुगर का। वन टेबलस्पून भर कर बटर ऐड कीजिए, मिक्स कर दीजिए अच्छे तरीके से और ढक कर एक से दो मिनट के लिए और पकाइए। एक से दो मिनट में आपकी ग्रेवी डन हो गई है। बस थोड़ा सा हरा धनिया ऐड कीजिए और गर्मा गर्म इसे सर्व कीजिए। इतना डिलीशियस इसका फ्लेवर होता है, क्रीमी, नटी और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होती है। इतना कोई डिफरेंट सी रेसिपी है कि आप इसे बनाओगे तो आपको लगेगा कि आपने जो है ना वो रेस्टोरेंट से ऑर्डर किया है। बनाइए, लाइक share सब्सक्राइब कीजिए। दावतों वाली रेसिपी है ये। अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।